Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज हम न्यू बॉर्न बेबी के लिए शूज़ बनाएँगे। बहुत ही इजी वे में बनाने वाले हैं। देखिएगा फ्रेंड्स, यहाँ पे एक शू का पार्ट मैंने बना के कंप्लीट कर लिया है। दूसरा पार्ट मैं आपके साथ शेयर करूँगी, क्योंकि दोनों पार्ट हमारे सेम बनेंगे, उसमें कोई चेंज नहीं आएगा। एक पार्ट मैंने बना लिया है, दूसरा पार्ट मैं आपके साथ बनाने वाली हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैं 10 नंबर की सिलाई यूज़ करूँगी और ये ऊन हमारी नॉर्मल है। सबसे पहले मैं फंदे कास्ट ऑन कर लेती हूँ। यहाँ पे मैंने 31 फंदे डालने हैं। इस तरीके से हम धागे को डबल कर लेंगे। फंदे के हिसाब से हमने धागा लेना है। तो यहाँ पे मैं इतना धागा ले लूँगी क्योंकि 31 फंदे डालने हैं। फंदे हमारे ज़्यादा नहीं हैं और ऐसे एक लूप बना लेंगे। अब ये हमारा एक फंदा बन गया है। धागे को इस तरीके से लेना है। यदि आप बिगनर्स है तो बहुत ध्यान से देखिएगा। एक तरफ हमारा सिंगल धागा है और एक तरफ हमारा डबल धागा है। ये जो डबल वाला धागा है अंगूठे में, बाद में सिलाई को हमने ऐसे लेना है और ये जो सिंगल धागा है इसके नीचे से सिलाई को ऐसे लेते हुए धागा हमारा ऊपर आ जाएगा। उसके बाद सिलाई को ऐसे लेंगे और बीच से निकालते हुए अपनी तरफ को ले आएँगे। बाद में इस धागे को ऐसे खींच देंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं बहुत स्लो तरीके से बता रही हूँ। यदि आप बिगनर्स हैं तो बहुत ध्यान से देखिएगा, तब आपको कोई भी परेशानी नहीं होगी। अब फिर से देखिएगा फ्रेंड्स, सिलाई को हम ऐसे लेते हुए बीच में लाएंगे और बाद में जो सिंगल धागा है इसमें हमने सिलाई को ऐसे लेना है, नीचे की तरफ को सिलाई को ऐसे लेंगे। इससे क्या होगा, धागा हमारा सिलाई के ऊपर आ जाएगा और बाद में सिलाई को बीच से निकालते हुए अपनी तरफ को ले आएंगे। बाद में इस धागे को ऐसे खींच देंगे। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से मैं 31 फंदे डाल लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने 31 फंदे डालने हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने 31 फंदे डाल लिए हैं, इकतीस फंदे मैंने डाल लिए हैं। फंदे डालने के बाद फर्स्ट रो मेरी बैक साइड में आई है। ये हमारी उल्टी साइड है। यहाँ पे मैं पूरी रो को उल्टा बुन के कंप्लीट कर लेती हूँ। सीधी साइड में हमने अपना बॉर्डर बनाना शुरू करना है। मैं पूरी रो को उल्टा उल्टा बुन लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने बैक साइड की पूरी रो को उल्टा बुन के कंप्लीट कर लिया है। अब आते हैं सीधी साइड में। अब यहाँ से हम अपना बॉर्डर बनाना शुरू करेंगे। तो देखिएगा फ्रेंड्स, एक बार मैं आपको बता देती हूँ। जब हम बैक साइड की पूरी रो उल्टा बुन लेते हैं, जब सीधी साइड में हम अपना बॉर्डर बनाते हैं तो देखिएगा फ्रेंड्स, कितना प्यारा सा बॉर्डर बन के आता है, बहुत ही सुंदर दिखाई देता है। जब भी आप बॉर्डर बनाएं, एक या दो लाइनें आप उल्टी उल्टी बना लीजिएगा, उसके बाद अपना बॉर्डर स्टार्ट कीजिएगा। आज मैं आपके साथ ये वाला बॉर्डर शेयर करने वाली हूँ। ये सिर्फ हमारा दो लाइन का बॉर्डर का डिजाइन है। दोनों लाइनों को बहुत ध्यान से देखिएगा। अब यहाँ से हम स्टार्ट कर रहे हैं। सबसे पहले एच के फंदे को स्लिप करेंगे। अब देखिएगा फ्रेंड्स, ये जो सीधा फंदा है ना, इसको हमने ऐसे नहीं बुनना है।
सीधे फंदे को हम बैक लूप से ऐसे सीधा बुनेंगे। धागा अपनी तरफ़ लाएँगे, उल्टे फंदे को हमने नॉर्मली बुनना है, जैसे हम बुनते हैं। धागा पीछे करेंगे और पीछे की तरफ़ से एक फंदा हम सीधा बुन लेंगे। धागा अपनी तरफ़ लाएँगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागे को पीछे करके जो फंदा हमने सीधा बुनना है, इसको हम पीछे की तरफ़ ऐसे लेंगे और इस तरीके से हम सीधा बुन लेंगे। बस आपने सीधे फंदे पे ध्यान देना है कि सीधे फंदे को हमने बैक लूप से बुनना है। अब ये सीधा फंदा है, इसको हम बैक लूप से सीधा बुनेंगे। धागे को अपनी तरफ़ लाएँगे और एक फंदा उल्टा बुनेंगे। धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा हम सीधा बुनेंगे। धागे को अपनी तरफ़ लाके एक फंदा हम उल्टा बुनेंगे, जैसे हम नॉर्मली बुनते हैं। धागा पीछे करेंगे, सीधे फंदे को हम पीछे की तरफ़ से इस तरीके से सीधा बुनेंगे। धागा अपनी तरफ़ लाएँगे, उल्टे फंदे को हम ऐसे ही बुनेंगे जैसे हम बुनते हैं। धागा पीछे करके सीधे फंदे को हमने पीछे की तरफ़ से सीधा बुनना है। अभी लास्ट का फंदा है, इसको भी हम सीधा बुन लेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारे बॉर्डर की फ़र्स्ट रो बन के कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं बैक साइड में। ये हमारे बॉर्डर की सेकंड रो है। इस रो को भी फ्रेंड्स बहुत ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले एच के फंदे को स्लिप करेंगे। अब इधर देखिएगा फ्रेंड्स, ये उल्टा फंदा है ना, इसको हमने ऐसे नहीं बुनना है। अब उल्टे फंदे को हमने पीछे की तरफ़ से ऐसे उल्टा बुनना है। धागा पीछे करेंगे, सीधे फंदे को हम वैसे ही बुनेंगे जैसे हम नॉर्मली बुनते हैं। बस आपने उल्टे फंदे पे ध्यान देना है। ये जो उल्टा फंदा है ना, इसको हम इस तरीके से लेंगे और इसको हम उल्टा बुन लेंगे। धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, धागे को अपनी तरफ़ लाएँगे, उल्टे फंदे को पीछे की तरफ़ से ऐसे डालेंगे, अपनी तरफ़ को लाएँगे और इसको हम उल्टा बुन लेंगे। धागा पीछे करेंगे, सीधे फंदे को हम नॉर्मली बुनेंगे, धागा अपनी तरफ़ लाएँगे। अभी जो उल्टा फंदा है ना, इसको हमने इस तरीके से लेना है। पीछे की तरफ़ से सिलाई को डालेंगे अपनी तरफ़ को और इसको हम उल्टा बुन लेंगे। धागा पीछे करके एक फंदा सीधा बुनेंगे, धागे को अपनी तरफ़ लाके उल्टे फंदे को हमने इस तरीके से बुनना है। धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, धागे को अपनी तरफ़ लाएँगे और उल्टे फंदे को हमने इस तरीके से उल्टा बुन लेंगे। पूरी रो को हमने ऐसे ही बनाना है। उल्टे फंदे को हमने पीछे की तरफ़ से अपनी तरफ़ को सिलाई लाएँगे और इसको हम उल्टा बुन लेंगे। धागा पीछे करके एक फंदा हम सीधा बुनेंगे, धागे को अपनी तरफ़ लाके उल्टे फंदे को हमने ऐसे लेना है और इसको हम उल्टा बुन लेंगे। लास्ट में एच के फंदे को भी हम उल्टा बुन लेंगे क्योंकि हमारी उल्टी साइड है। यहाँ पे दो लाइनें बन के हमारी कंप्लीट हो गई हैं। तो फ्रेंड्स, आगे अपनी इन्हीं दो लाइनों को बार बार दोहराते जाना है जब तक कि आपके बॉर्डर की लेंथ कंप्लीट नहीं होती। यहाँ पे मैंने बॉर्डर की दो लाइनें बना ली हैं, चार लाइनें मैंने और बनानी है, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिएगा फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने चार लाइनें और बना ली हैं, टोटल छः लाइनें बन गई हैं हमारी बॉर्डर की। तो देखिएगा फ्रेंड्स, बॉर्डर तो अपने हिसाब से आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने छह लाइनें बनाई हैं क्योंकि छोटे बच्चे की Socks है। देखिएगा फ्रेंड्स, कितना प्यारा सा बॉर्डर बन के आया है। देखिएगा, फ्रंट साइड से ऐसा दिखाई देता है, सीधी साइड से ऐसा दिखाई देगा।
और उल्टी साइड से ऐसा दिखाई देगा। इसलिए इस बॉर्डर को आप दोनों साइड में यूज़ कर सकते हैं। इस बॉर्डर की वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पे है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे बॉर्डर बन के हमारा कंप्लीट हो गया है। अब आगे मैं आपको बताऊंगी। फ्रेंड्स, ये वाला पैटर्न मैं आपके साथ शेयर करूंगी। ये सिर्फ दो लाइन का डिज़ाइन है। तो आगे मैंने इस पैटर्न को बनाना है। तो इस पैटर्न को मैंने यहाँ से लेकर नौ बार रिपीट किया है। मैं आपको एक बार बना के दिखाऊंगी। ये हमारे पैटर्न की फर्स्ट रो है। पहले फंदे को स्लिप करेंगे और पूरी रो को हमने सीधा सीधा बुनना है। सीधी साइड से हमारा पैटर्न शुरू होता है। तो यहाँ पे पूरी रो को मैं सीधा बुन के कंप्लीट कर लेती हूँ। सिर्फ दो ही लाइन का डिज़ाइन है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारे डिज़ाइन की फर्स्ट रो बन के कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं बैक साइड में। ये हमारे डिज़ाइन की सेकंड रो है। इस रो को ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स। सबसे पहले फंदे को स्लिप करेंगे। अब धागे को पीछे करेंगे। अब धागा हमारा पीछे ही रहेगा। दो फंदों में हमारा डिज़ाइन बनेगा। एक फंदा सीधा बुनेंगे और एक फंदे को स्लिप करेंगे। एच के फंदे को छोड़ के इन्हीं दो फंदों को पूरी रो में दोहराना है। एक फंदा सीधा बुनेंगे और एक फंदे को स्लिप करेंगे। ध्यान रखिएगा, धागा हमारे पीछे ही रहेगा। फिर से एक फंदा सीधा बुनेंगे, एक फंदे को स्लिप करेंगे। एक फंदा हम सीधा बुनेंगे और एक फंदे को स्लिप करेंगे। एक फंदा हम सीधा बुनेंगे और एक फंदे को स्लिप करेंगे। एक फंदा हम सीधा बुनेंगे और एक फंदे को हम स्लिप करेंगे। पूरी रो को हमने ऐसे ही बनाना है। एक फंदा हम सीधा बुनेंगे और एक फंदे को स्लिप करेंगे और एक फंदे को हम सीधा बुनेंगे। एक फंदे को ऐसे स्लिप करना है हमने, ऐसे नहीं करेंगे स्लिप। फंदे को हमने ऐसे स्लिप करना है और एक फंदा हम सीधा बुनेंगे। धागे को अपनी तरफ लाके लास्ट के फंदे को हम उल्टा बुन लेंगे क्योंकि हमारी उल्टी साइड है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारे डिजाइन की सेकंड रो बन के कंप्लीट हो गई है। इस तरीके से दो लाइनों में डिजाइन बन के हमारा ओवर हो गया है। आगे आपने इन्हीं दो लाइनों को बार बार दोहराते जाना है। बस ध्यान ये रखना है कि यहाँ पे हम मल्टी कलर में डिजाइन बना रहे हैं तो हर दो लाइन के बाद हम कलर चेंज करेंगे। जैसा कि देखिएगा फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने सबसे पहले ग्रीन कलर लगाया है, फिर दो लाइन बनाने के बाद फिर हमने व्हाइट कलर लगाया है, फिर हमने डार्क ग्रीन कलर से बनाया है। इस तरीके से दो हर दो लाइन के बाद हम कलर चेंज करते जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने डिजाइन को नौ बार बनाया है। देखिएगा फ्रेंड्स, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ बार हमने डिज़ाइन को बनाया है। तो मैं इतना बना लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिएगा फ्रेंड्स, ये दो लाइन के डिज़ाइन को मैंने नौ बार बनाया है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, यानी अठारह लाइनें मैंने बनाई हैं। अगर दोनों तरफ से काउंट करेंगे तो बॉर्डर के बाद मैंने अठारह लाइनें बनाई हैं। यहाँ पे लेंथ बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब यहाँ पे मैं एड़ी वाला पोर्शन बनाऊंगी। पहले मैंने इधर की एड़ी बनानी है, उसके बाद मैं इधर वाली एड़ी बनाऊंगी। यहाँ पे मैं ये वाली एड़ी बनाऊंगी। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं एड़ी बनाना स्टार्ट कर रही हूँ। यहाँ पे मैं नौ फंदे सीधे बुनूंगी। एक दो तीन चार पाँच छः, सात, आठ, नौ। नौ फंदे मैंने बुन लिए हैं। ये फंदे हमारे एड़ी के हैं। यहीं से हम टर्न हो जाएँगे बैक साइड को। तो देखिएगा फ्रेंड्स, इधर हम दोनों तरफ़ सीधी बुनाई करेंगे। सबसे पहले हमने नौ फंदों को बुनना है। इधर के फंदों को अभी हमने छोड़ देना है। पहले फंदों को पलवाई स्लिप करेंगे, धागे को पीछे करेंगे और बाकी के आठ फंदों को हमने सीधा सीधा बुनना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मेरी दो लाइनें बन गई हैं। अब आते हैं सीधी साइड में। पहले फंदों को पलवाई स्लिप करेंगे, धागा पीछे करके आगे के फंदों को हमने सीधा सीधा बुनना है। ये हमारी तीसरी लाइन है। इस तरीके से मैंने बारह लाइनें बनानी है। मैं बना लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिएगा फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारी बारह लाइनें बन के कंप्लीट हो गई हैं। तो जब हम दो लाइनें बुनते हैं तो हमारी एक धारी बन के आती है यहाँ पे। इस तरीके से देखिएगा, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। यहाँ पे हमारी छह धारियाँ बनी हैं। तो यहाँ पे बारह लाइनें बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम सीधी साइड में आ गए हैं। अब देखिएगा फ्रेंड्स, अब हमने यहाँ फंदों को क्लोज़ करना है। फंदों को बंद करेंगे, दो फंदों को एक साथ ऐसे लेंगे और दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। फिर इस फंदों को लेफ्ट हैंड के निडल पे ले लेंगे, फिर दो फंदों का एक कर देंगे हम सीधा बुनते हुए। फिर से इस फंदे को इधर लेंगे और दो फंदों का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। फिर से इस फंदे को लेफ्ट हैंड के निडल पे ले लेंगे और दो फंदों का एक कर देंगे हम सीधा बुनते हुए। फिर से इस फंदे को लेफ्ट हैंड के निडल पे ले लेंगे और दो फंदों का एक कर देंगे हम सीधा बुनते हुए। इस तरीके से हम फंदे बंद करते जाएँगे, दो फंदों का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। फिर से इस फंदे को लेफ्ट हैंड के निडल पे ले लेंगे और दो फंदों का एक कर देंगे हम सीधा बुनते हुए। फिर से इस फंदे को लेफ्ट हैंड के निडल पे ले लेंगे और दो फंदों का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारे सारे फंदे बंद हो गए हैं, सिर्फ एक फंदा यहाँ पे हमारा बचा हुआ है। तो इधर की एड़ी बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हमने क्या करना है, यहाँ से हम फंदे उठाएँगे। छह फंदे हमने उठाने हैं। आपको चेन दिखाई दे रही होगी, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, यानी छह फंदे हम इधर से उठाएँगे। देखिएगा इस तरीके से, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः फंदे हमने उठा लिए हैं और सातवां फंदा हमारा ये वाला है। अब हमने क्या करना है, छह फंदों को सीधा बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। टोटल सात फंदे हो गए हमारे। अब बीच में हमारा ये गैप आ रहा है तो दो फंदे हम इधर से उठा लेंगे। एक, दो। अब यहाँ पे फंदे हमारे फिर से नौ हो गए हैं और साथ में यहाँ पे हमारा गैप भी भर गया है। अब आगे के फंदों को हमने सीधा बुनना है। तो देखिएगा फ्रेंड्स, जो पैटर्न हम यहाँ पे बना रहे हैं ना, इसमें फ़र्स्ट रो हमारी पूरी सीधी सीधी बनती है। पैटर्न के हिसाब से ये हमारी रो बन रही है पूरी सीधी सीधी, क्योंकि ये डिज़ाइन हमारा बैक साइड में बनता है। अब देखिएगा फ्रेंड्स, इधर हमारे नौ फंदे हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। नौ फंदे ये हमारे दूसरी एड़ी के हैं। तो पहले हम इनको बुन लेते हैं। ये हमारी दूसरी साइड की एड़ी बन रही है इधर। तो ये एड़ी की हमारी फ़र्स्ट होती। अब आते हैं बैक साइड में। पहले फंदे को पलवाई स्लिप करेंगे, धागे को पीछे करेंगे। यहाँ पे हमने दोनों तरफ़ सीधा सीधा बुनना है। आगे के आठ फंदों को मैं सीधा बुन लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मेरे टोटल नौ फंदे हो गए हैं। अब यहीं से हम टर्न हो जाएँगे आगे को। सिर्फ हमने नौ फंदों को बुनना है अभी। ऐसे हमने बारह लाइनें बनानी हैं। ये हमारी तीसरी रो है। पहले फंदे को पलवाई स्लिप करेंगे, धागे को पीछे करेंगे और आगे के फंदों को हमने सीधा सीधा बुनना है। तो यहाँ पे तीसरी लाइन बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं बैक साइड में। ये हमारी फोर्थ रो है। पहले फंदे को पलवाई स्लिप करेंगे, धागा पीछे करके आगे के आठ फंदों को मैं सीधा सीधा बुन लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से मैं बारह लाइनें बना लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने बारह लाइनें बना ली हैं। देखिएगा, छह धारियाँ बन के आई हैं हमारी। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। यहाँ पे बारह लाइनें हमारी कंप्लीट हो गई हैं। लेकिन लेफ़्ट साइड की जो एड़ी है, इसमें हमने फंदे बैक साइड से घटाने हैं। तो यहाँ पे मैं एक लाइन और बना लेती हूँ। पहले फंदे को स्लिप करूँगी, धागे को पीछे करेंगे। वैसे ये हमारी थर्टीन रो है, लेकिन यहाँ पे हमने बैक साइड में फंदे घटाने हैं, तो इसलिए एक रो को मैं एक्स्ट्रा बना रही हूँ।
अब आते हैं बैक साइड में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने फंदों को क्लोज करना है। जैसे हमने इधर वाली एड़ी में फंदे घटाए थे, उसी तरीके से हम इधर फंदे घटाएँगे। फ़र्क कितना होगा, इधर हम बैक साइड में घटा रहे हैं। इस साइड की एड़ी हमने सीधी तरफ़ से घटाई थी और इधर की एड़ी हम बैक साइड से घटाएँगे। दो फंदों को एक साथ हम ऐसे लेंगे और दो का एक कर देंगे हम सीधा बुनते हुए। फिर एक फंदे को हम लेफ़्ट हैंड की निडल पे ले लेंगे, फिर दो फंदों का एक कर देंगे हम सीधा बुनते हुए। फिर से इस फंदे को हम लेफ़्ट हैंड की निडल पे ले लेंगे और दो फंदों का एक कर देंगे हम सीधा बुनते हुए। इस तरीके से हमने फंदे घटाते जाने हैं। फिर इस वाले फंदे को लेफ़्ट हैंड के निडल पे ले लेंगे, फिर दो फंदों को एक साथ ऐसे लेंगे और दो का एक कर देंगे हम सीधा बुनते हुए। फिर इस फंदे को लेफ़्ट हैंड के निडल पे ले लेंगे, फिर दो फंदों को एक साथ ऐसे लेंगे और दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। तो यहाँ पे हमारे फंदे क्लोज हो गए हैं, सिर्फ़ एक फंदा यहाँ पे हमारा बचा हुआ है। अब हमने यहाँ से फंदे उठाने हैं। जैसे हमने इस वाली एड़ी में फंदे उठाए थे, उसी तरीके से हम यहाँ पे फंदे उठाएँगे। यहाँ पे हमने छह फंदे उठाने हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः फंदे हमने उठा लिए हैं। सातवां फंदा हमारा ये है। अब इस रो को हम अपने पैटर्न के हिसाब से बनाएँगे। जैसे कि फ़र्स्ट रो मैंने पूरी सीधी बुनी थी, सेकंड रो में ही हमारा पैटर्न बनता है। यहीं से हम अपना पैटर्न को स्टार्ट करेंगे। एक फंदा सीधा बुनेंगे और एक फंदे को बिना बुने ऐसे उतार लेंगे। फिर से एक फंदा सीधा बुनेंगे और एक फंदे को बिना बुने ऐसे उतार लेंगे। फिर से एक फंदा हम सीधा बुनेंगे और एक फंदे को बिना बुने उतार लेंगे। यहाँ पे हमारा गैप आ रहा है तो यहाँ से हमने दो फंदे उठाने हैं। एक फंदा हम ये उठा लेंगे और एक फंदा हम ये वाला उठाएँगे इस तरीके से। तो यहाँ पे हमने दो फंदे उठा लिए हैं तो पैटर्न के हिसाब से हम बना रहे हैं। एक फंदा हमने स्लिप कर लिया है और एक फंदे को हम सीधा बुनेंगे। फिर एक फंदा स्लिप करेंगे और एक फंदे को हम सीधा बुनेंगे। पूरी रो को हमने ऐसे ही बनाना है। एक फंदा स्लिप करेंगे और एक फंदे को सीधा बुनेंगे। एक फंदा स्लिप करेंगे और एक फंदे को हम सीधा बुनेंगे। एक फंदा स्लिप करेंगे और एक फंदे को सीधा बुनेंगे। एक फंदा हम स्लिप करेंगे और एक फंदे को हम सीधा बुनेंगे। पूरी रो को हमने ऐसे ही बनाते जाना है। एक फंदा सीधा बुनेंगे, एक फंदे को स्लिप करेंगे और एक फंदे को सीधा बुनेंगे। एक फंदा स्लिप करेंगे और एक फंदे को हम सीधा बुनेंगे। अब ये लास्ट का फंदा है, धागा अपनी तरफ़ करके इसको हम उल्टा बुन लेंगे क्योंकि हमारी उल्टी साइड है। तो फ्रेंड्स, ये पैटर्न के हिसाब से सेकंड रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। यहाँ पे हमारी दोनों एड़ियाँ बन के कंप्लीट हो गई है। आगे फिर से हमने क्या करना है, इसी पैटर्न को कंटिन्यू रखना है। यहाँ पे हमारी दो लाइनें बन गई हैं। अब फिर से हमने कलर चेंज करना है। देखिएगा फ्रेंड्स, जैसे कि यहाँ पे हमारी ये दो लाइन बन चुकी हैं, दो लाइनें हम वाइट कलर से बनाएँगे। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से मैं अपनी लेंथ कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाऊँगी कि आगे हमने क्या करना है। फ्रेंड्स, दोनों एड़िया बनाने के बाद यहाँ से मैंने अपना पैटर्न शुरू किया है। इस पैटर्न को यहाँ पे मैंने दस बार रिपीट किया है। दोनों एड़ी बनाने के बाद आगे मैंने बीस लाइन बुनी है, अगर हम दोनों तरफ़ से काउंट करेंगे। फ्रेंड्स, अब हमने शू को क्लोज करना है। ये हमारी सीधी साइड है। सबसे पहले एक फंदा सीधा बुनेंगे, उसके बाद दो फंदों का एक साथ ऐसे लेंगे और दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। फिर से दो फंदों का एक साथ ऐसे लेंगे और दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। फिर से दो फंदों का एक साथ ऐसे लेंगे और दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। फिर से हम दो फंदों का एक साथ ऐसे लेंगे और दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। फिर से हमने दो फंदों को एक साथ ऐसे लेना है और दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। इस तरीके से मैंने सभी फंदों को बंद कर लेना है। यहाँ तक मैं बंद कर लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। फिर से हम दो फंदों को एक साथ ऐसे लेंगे और दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। लास्ट में दो फंदे हमारे बचे हैं, दोनों फंदों को एक साथ ऐसे लेंगे और दो का एक कर देंगे सीधा बुनते हुए। फ्रेंड्स, सीधी साइड में हमने दो फंदों का एक करते हुए पूरी रो को कंप्लीट कर लिया है। अब आते हैं बैक साइड में। पहले फंदे को स्लिप करेंगे और आगे के सभी फंदों को हमने उल्टा उल्टा बुनना है। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने बैक साइड में पूरी रो को उल्टा बुन के कंप्लीट कर लिया है। अब यहाँ पे शू बन के हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम सिलाई करेंगे। यहाँ पे मैं धागे को कट कर लूँगी और इसी धागे को मैं सुई में डाल लूँगी। अब देखिएगा फ्रेंड्स, अब जितने भी फंदे हमारे सिलाई में हैं सभी फंदों को मैं एक एक करके सुई में ले लूँगी। कोई भी फंदा हमने नहीं छोड़ना है। तो देखिएगा फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने सभी फंदों को सुई में ले लिया है। इस तरीके से देखिएगा। एक बार मैं दोबारा से सभी फंदों को सुई में ले लूँगी, जिससे कि फंदे हमारे अच्छी तरीके से पक्के हो जाएं। अब इसको हम टाइट करके ऐसे ले लेंगे, बिल्कुल टाइट कर लेना है इस तरीके से। देखिएगा, अब यहाँ पे हमारा ज़रा भी होल नहीं दिखाई दे रहा है। शू को हम ऐसे उल्टा कर लेंगे। एक दो बार यहाँ पे सुई से हम पक्का कर लेंगे। यदि कोई छोटा सा होल भी होगा हमारा, वो भी बंद हो जाएगा। अब यहाँ से हम सिलाई करेंगे। देखिएगा, सिलाई करने का सबका अपना अपना तरीका होता है। फ्रेंड्स, जो तरीका आपको इजी लगे उस तरीके से आप कर लीजिएगा।
एक टाँका इधर से लेंगे और एक टाँका मैं अपनी तरफ़ वाली जो साइड है उसमें लूँगी। अब ये हमारा एड़ी वाला पोर्शन आ गया है। अब यहाँ से लेकर के मैं यहाँ तक सिल लूँगी, तब मैं आपको दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मेरा शू सिल के तैयार हो गया है। अब यहाँ पे मैं आपको सीधा करके दिखाती हूँ। कितना प्यारा सा शू बन के हमारा तैयार हुआ है, देखिएगा। तो फ्रेंड्स, इस जुराब को ज़रूर बनाइएगा। यहाँ पे मैंने नॉर्मल ऊन का यूज़ किया है। यदि आप छोटे बच्चों के लिए बनाते हैं तो आप बेबी ऊन का यूज़ करिएगा। कितना प्यारा सा एड़ी वाला शू बन के तैयार हो गया है। फ्रेंड्स, आप भी बनाइएगा अपनों के लिए। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आएगी। यदि पसंद आता तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।